Hello dosto, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का इस ब्रांड न्यू वीडियो में। तो भाई इस वीडियो में वर्जन 31.0 के आने की तैयारी शुरू हो गई है, तो उसके release notes जो है kabam ने forum पे अपने डाल दिए हैं। तो इस वीडियो में इन्हीं release notes के बारे में बात करेंगे, वर्जन 31.0 में क्या क्या नया आ रहा है इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हर बार सबको पता होगा दोनों ही चैंपियंस आते हैं। अगर आप काफ़ी टाइम से गेम खेल रहे हैं, गेम को फॉलो कर रहे हैं, तो ज़्यादातर हर अपडेट में दोनों ही चैंपियंस आते हैं। तो इस बार के दोनों ही चैंपियंस, एक तो है मार्टिन ली, जिसको मिस्टर नेगेटिव भी कहते हैं, और जो दूसरा है वो है मास्टर ऑफ कुंग फू यानी कि शैंगची। तो Shang Chi and the legend of ten rings करके पिछले महीने 18-19 तारीख को एक ट्रेलर भी लॉन्च किया गया था marvel की तरफ से। तो बेसिकली एक नई मूवी आ रही है marvel की, Shang Chi and the legend of ten rings. तो उसी के हिसाब से, उसी के ऊपर बेसिकली उन्होंने ये 31.0 जो है ये अपडेट उन्होंने डाली है। और यहाँ पे एक वीडियो भी डाली है जिसमें इन दोनों चैंपियंस को ये शो कर रहे हैं कि कैसे होंगे। तो ये मिस्टर नेगेटिव है, मिस्टर नेगेटिव का ये शायद स्पेशल 3 होगा। और बाकी ये शैंगची यहाँ पे पूरी तरह से कुंग फू के ऊपर उन्होंने बेस दिखाया है। जैसे कि इसको अगर आप देख रहे होंगे, आपने टेकन वगैरह का गेम खेला होगा तो एक तरह से उसकी याद आ जाती है शैंगची को देख के। खैर ये पूरी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो इनके forum पे जाके, ओ सॉरी यूट्यूब पे जाके पूरा चेक कर सकते हैं इनके चैनल पे। तो दोनों ही चैंपियंस आ रहे हैं, जिसमें शैंगची हो गया, मिस्टर नेगेटिव हो गया, इन दोनों की हमने देख ली जो एनिमेशंस वगैरह हैं। शैंगची पूरी तरह से टेकन की याद दिलाता है। बाकी enter the ten ring tournament, जैसे मैंने आपको बताया था मूवी आ रही है तो उसी के बेस पे पूरी अपडेट होने वाली है। तो टेन रिंग्स का ये टूर्नामेंट होगा, ये मेरे ख्याल से एक साइड क्वेस्ट होगी जिसमें अलग-अलग तरीके से आपको 10 रिंग जो है कलेक्ट करनी पड़ेगी सोलो ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट कर करके, यानी कि आपको मिशंस मिलेंगे कुछ, आप उनको कंप्लीट करेंगे। तो अलग-अलग तरह के मिशंस होंगे, कुछ अरीना के मिशंस होंगे, कुछ, अ, क्वेस्ट के मिशंस होंगे। तो वहाँ से आपको सारे करके 10 रिंग जो है वो कलेक्ट करनी है इसमें, अ, जिसमें आपको फिर ये रिंग्स जो हैं आपके पाथ्स ओपन करेंगी। टेन रिंग साइड क्वेस्ट जो आएगी, ten ring tournament side quest, उस साइड क्वेस्ट में एंट्री लेने के लिए, पाथ ओपन्स करने के लिए आपको ये 10 रिंग्स चाहिए। तो ये 10 रिंग आपको इधर उधर से मिशंस वगैरह से, सोलो ऑब्जेक्टिव्स वगैरह से कलेक्ट करनी है। फिर उसके बाद आपको पहुंच जाना है साइड क्वेस्ट में। सोलो ऑब्जेक्टिव्स ही यहाँ पे इन्होंने इसमें बताए हैं कि इसमें आपको स्पेसिफिक क्लास के आपको चैंपियंस यूज करने पड़ेंगे सोलो ऑब्जेक्टिव्स कंप्लीट करने के लिए, जिसमें आपको रिंग्स ऑफ मैंडरिन मिलेंगे, एंशिएंट हेल्थ पोशंस मिलेंगे, रिवाइव्स मिलेंगे, hand to hand combat, crystal shards मिलेंगे। काफ़ी चीज़ें इसमें मिलने वाली है। बेसिकली ये, अ, जो सोलो ये साइड क्वेस्ट है, इसके लिए एक अलग से इन्होंने डिटेल्ड पोस्ट डाली है forum में, तो उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, जिसमें साइड क्वेस्ट की डिटेल में बात करेंगे। इसमें सिर्फ जो 31.0 release notes हैं, 31.0 में क्या-क्या नया आ रहा है यही बात करने वाले हैं। बाकी इसमें आपको अगर आप डेली लॉगिन करेंगे तो आपको एक 3 स्टार शैंगची भी मिल जाएगा। 3 स्टार मुझे लगता नहीं गेम में कोई खुश होगा 3 स्टार देख के, लेकिन फिर भी ठीक है, फ्री में मिल रहा है।
जिसमें मास्टर ऑफ कुंग फू हमें मिल रहा है। बाकी एक्ट सेवन का चैप्टर टू आ रहा है भाई फाइनली। काफ़ी टाइम से ये बेटा वर्जन में चल रहा था, काफ़ी कमेंट्स भी आ रहे थे, लोग पूछ रहे थे कि यार कब आएगा एक्ट सेवन का चैप्टर वन। हम कंप्लीट कर चुके हैं, हंड्रेड परसेंट एक्सप्लोर भी कर चुके हैं, कुछ करने को नहीं था जिनके लिए, उनके लिए एक्ट सेवन का चैप्टर टू फाइनली गेम में आ रहा है। इसमें करीना को जो है ग्वेनपूल मिली है वहाँ पे मिसिंग आईएसएस फेयर पे। तो आपको चैप्टर टू जो है अपसेट the Meta ये आ जाएगा इस अपडेट में, तो आप इसको कंप्लीट करिएगा फटाफट। और जो अभी भी थोड़े बचे हुए हैं जिनके टायर फाइव के क्लास कैटलिस्ट थोड़े चाहिए, तो जहाँ तक है इससे काफ़ी मिलेंगे, दस परसेंट पंद्रह परसेंट मेरे ख्याल से मिलने चाहिए। बाकी चैंपियंस की अपडेट आ रही है और फाइनली ब्लैक पैंथर क्लासिक जो गेम का वन ऑफ द मोस्ट पुराना <laughs> काफ़ी पुराना जो चैंपियन है, शुरुआत से ही मेरे ख्याल से ब्लैक पैंथर जो क्लासिक वाला है वो गेम में है, तो इसको फाइनली अपडेट कर रहे हैं। वल्चर को कुछ अपडेट कर रहे हैं, मिस्टर फंटेस्टिक को अपडेट कर रहे हैं, तो इनको देखेंगे कैसे अपडेट होने के बाद कितनी इनकी वैल्यू इंक्रीज होती है, स्पेशली ब्लैक पैंथर की, क्योंकि वो सबके पास होगा मेरे ख्याल से, ज़्यादातर सबके पास ही होगा। ओडिन में भी अभी पिछले इन्होंने जब ओडिन आया था कुछ चेंजेस करे थे, लेकिन अब फिर ये दोबारा कुछ ओडिन पे चेंजेस कर रहे हैं। ओडिन के चेंजेस का इन्होंने अभी एकदम से सही बैठा नहीं है ओडिन का जो करना चाहते हैं। तो क्या होगा, स्टार्ट में हर फाइट में आपको इंडेफिनिट फ्यूरी और आर्मर अप मिलेगा। ओडिन स्लीप अब आपको एप्टीट्यूड बफ देता है, पहले क्या था फ्यूरी और आर्मर अप बफ देता था, लेकिन अब एप्टीट्यूड बफ देगा। और जो स्पेशल अटैक टू की लिमिट थी, बर्स्ट डैमेज की जो डायरेक्ट डैमेज होता है उसकी जो लिमिट थी ईच यूनिक बफ की, वो इंक्रीज कर दी है। इन्होंने कहा है कि कंसीडरेबल अमाउंट इंक्रीज करी है। और बाकी ऑल बफ्स एक्सटेंड बफ को छोड़ के जिनकी ड्यूरेशन जो है सात सेकंड से दस सेकंड जो है बढ़ा दी है। तो थोड़ा इन्होंने इम्प्रूवमेंट करा है ओडिन में। बाकी जिनके पास ओडिन है वो कमेंट करके बताइएगा भाई इनसे कुछ फर्क पड़ेगा या नहीं, कैसी अपडेट्स हैं। बाकी बग फिक्सेस हुए हैं, डिसोरेंट डोमिनो का कुछ बग फिक्स किया है, प्रोक्सिमा मिडनाइट का, हैवोक का, तो काफ़ी सारे बग जो है फिक्स हुए हैं। लेकिन हम सबको पता है अब तो गेम जो खेलते हैं तो भाई फिक्स कम होते हैं, बग्स जो है आते ज़्यादा हैं। तो गाइस कुल मिला के यही है सबसे बड़ी जो चीज़ इस अपडेट की मैं कहूँगा वो कहूँगा एक्ट सेवन का चैप्टर टू है। और बाकी चैंपियंस अपडेट भी है, स्पेशली ब्लैक पैंथर क्लासिक को देखना पड़ेगा कितना जो है इसको इम्प्रूव करते हैं। बाकी शैंगची और लेजेंड ऑफ टेन रिंग्स के ऊपर बेसिकली ये पूरी इस महीने की जो है साइड क्वेस्ट भी और साइड इवेंट जो आएगा वो भी और इवेंट क्वेस्ट भी सब इसी के ऊपर बेस्ड है। तो कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लग रहा है, टेकन की याद दिलाता है या नहीं, टेकन खेला भी है किसी ने या नहीं। ऐसा तो नहीं है कि मैं ज़्यादा <laughs> पुरानी बात कर रहा हूँ और आपको पता ही ना हो कि टेकन वेकन क्या होता है। एक टाइम पे काफ़ी काफ़ी famous, one of the most famous game था मेरे ख्याल से। चलिए खैर गाइस, ये तो होगी वर्जन 31.0 की पूरी release notes के बारे में डिटेल में हमने बात कर ली, क्या क्या नया आ रहा है। बाकी जो साइड क्वेस्ट है उसके बारे में अलग वीडियो बनाऊंगा मैं, क्योंकि डिटेल में उसके बारे में एक अलग इन्होंने फोरम पे पोस्ट डाली हुई है। कमेंट करके बताइएगा कैसी लग रही है ये। बाकी शेयर कर दिया करो वीडियो अपनी अलायंस वगैरह में यार, और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मिलता है आपसे अगले वीडियो में। Jai Hind.